हम लोग शुरू कर रहे हैं numerical नंबर 12 से। तो आइए शुरू करें। तो देखिए numerical नंबर 12 जो आपकी कंसाइज Physics में अनसॉल्व्ड numerical है, वो ये है कि उसमें दो बल्ब दिए हुए हैं। ये दोनों बल्ब हैं, एक का नाम हमने ए लिख दिया, एक का नाम बी लिख दिया। ये बल्ब में एक की power 60 वॉट तो दूसरे की भी power 60 वॉट है, यानी दोनों की power इक्वल है। लेकिन ये जो बल्ब ए है ये 220 वोल्ट पे work कर रहा है, इसकी रेटिंग दी हुई है 220 के बजाय 110 वोल्ट, यानी पोटेंशियल में डिफरेंस है। देखिए पोटेंशियल में डिफरेंस है स्पेसिफिकेशन में या रेटिंग में, लेकिन power दोनों की सेम है, तो नेचुरली दोनों की रेजिस्टेंस बदल जाएगी। और क्वेश्चन में यही पूछा गया है कि इन दोनों की रेजिस्टेंस का रेशियो क्या होगा। तो सिंपल सी बात है, दोनों बल्ब्स के लिए हम रेजिस्टेंस को निकाल लें। तो देखिए रेजिस्टेंस निकाला हमने, रेजिस्टेंस निकालने के लिए फॉर्मूला यूज करेंगे वी स्क्वायर बाई पी। तो resistance for the bulb A and resistance for the bulb B. तो वी स्क्वायर बाई पी लिख दिया। तो पहली कंडीशन में 220 स्क्वायर अपॉन 60 लिखा और दूसरी कंडीशन में 110 स्क्वायर अपॉन 20 लिखा। लेकिन देखिए दोनों को सॉल्व नहीं किया है, यहाँ जानबूझ के सॉल्व नहीं किया। ये भी एक टाइम सेविंग टेक्निक होती है, क्योंकि ऑलमोस्ट नंबर लगभग एक जैसे हैं और आसानी से डिविजिबल है और हमें रेशियो निकालना है। तो हमने क्या किया, सिंपली ये लिखने के बाद दोनों का रेशियो निकाल लिया, मींस दोनों को डिवाइड कर लिया। तो R A upon R B, तो ये 220 स्क्वायर अपॉन 60 होल अपॉन 110 स्क्वायर अपॉन 60, देखिए बड़ी आसानी से ये कैंसिल हो जाएंगे। 110 और 220 उसका डबल होता है, तो यहां रिलेशन आ जाएगा 4 upon 1, means R is to R B का रेशियो आया रेजिस्टेंस का 4 is to 1।